वार्ड संख्या 10 में हाई वोल्टेज करंट की चपेट में आने से 13 वर्षीय बालिका झुलसी, गंभीर हालत में परिजनों ने पहुंचाया अस्पताल। Churu शहर के वार्ड संख्या 10 में शनिवार को 13 वर्षीय बालिका हाई वोल्टेज विद्युत लाइन की चपेट में आकर झुलस गई। बालिका को गंभीर हालत में राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड लाया गया, जहां मौजूद डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ ने उसका इलाज किया। घटना की सूचना मिलने पर अस्पताल चौकी से आई पुलिस ने मामले की जानकारी जुटाई। अस्पताल में घायल बालिका के परिजनों ने बताया कि तेरह वर्षीय बालिका अलकोशर शनिवार को घर के तीसरे मंजिल पर सो रही थी। नींद से उठकर वह नीचे आ रही थी, तभी छत के पास से गुजर रही हाई वोल्टेज विद्युत लाइन के तार से उसका हाथ टच हो गया, जिससे बालिका को तेज करंट का झटका लगा। करंट से उसके दाएं हाथ का कंधा झुलस गया और करंट लगने से बालिका बेहोश भी हो गई। चिल्लाने की आवाज़ सुनकर परिजन दौड़कर मौके पर पहुंचे, जिन्होंने उसको अस्पताल पहुंचाया। फिलहाल बालिका का अस्पताल में इलाज चल रहा है। बालिका के पिता जुबैर ने बताया कि अलकोशर अपने ननिहाल Sujangarh में रहती है और अपने मामा के पास पढ़ती है। ईद पर वह अपने घर Churu आई हुई थी।